नमस्कार। आपका बर्थ डिटेल 1 अगस्त 1972 ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट सुबह आपका जन्म हुआ है। जिस समय आपका जन्म हुआ उस समय तुला लगन वर्गोत्तम स्थिति के साथ उदय हुआ, यानी तुला लगन यहाँ लगन में भी है, नवांश में भी यही लगन दिखाई देता है। उसके अलावा सप्तांश, द्वादशांश और दशमांश में भी एक सेम ही लगन उदय हो रहा है लगातार। जब इस प्रकार से लगन उदय होते हों सेम अलग-अलग जगहों पर, तो शास्त्र में इसको स्वास्थ्य की दृष्टि से, आयु की दृष्टि से, मान सम्मान की दृष्टि से, धन वैभव संपन्नता, इन हिसाब से इसको काफ़ी बेहतर कहा गया है। यानी इसके अंदर एक खासियत है कि ऐसा व्यक्ति जीवन में किसी भी परिस्थिति के अंदर फंसे वहाँ से निकल कर आने में सक्षम है और अपने आप को स्वयं अपने बल पर उठाकर जीवन में तरक्की करने में भी सक्षम है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। आपकी कुंडली में लग्न के मालिक शुक्र हैं, तो वहीं आपकी राशि के जो मालिक हैं वो मंगल देव हैं। चंद्रमा कुंडली के सप्तम भाव में बैठा है, साथ ही साथ एक डिग्री का चंद्रमा है। ऐसा चंद्रमा अच्छा नहीं होता। उसके पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है कि जब अग्नि तत्व राशि में चंद्रमा बैठे और मूलों का चंद्रमा हो, तो ऐसा ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में समस्या देता है। स्वभाव में चिड़चिड़ापन, एग्रेशन भी दे सकता है। व्यक्ति को तीव्र गति से क्रोध आना और शांत हो जाना, ये दोनों स्थितियां भी ऐसी ही पोजीशन में देखी जाती हैं। तो ये कॉम्बिनेशन, क्योंकि मैं चर राशि के चंद्रमा को अच्छा नहीं मानता हूं, वो इसीलिए है कि अगर व्यक्ति का मन चलायमान है, व्यक्ति एक जगह टिक नहीं पाएगा, उसको फटाफट से किसी चीज़ से उम्मीद है कि बस ये हो जाए वो हो जाए, यानी मन के अंदर धैर्य की कमी देता है चंद्रमा आपका। उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है। अब चंद्रमा दशमेश होके सप्तम में बैठा है, दशम से दशम में, ये व्यापार के लिए एक अच्छी स्थिति कहलाती है। उस लिहाज से ये चंद्रमा अच्छा है। आपके लगन में कोई ग्रह नहीं है और लग्नेश शुक्र नाइन्थ हाउस में, लग्नेश नवम में हो, व्यक्ति को कहीं ना कहीं पितरों की कृपा या आशीर्वाद मिलते हैं। जीवन में पिता पक्ष का सहयोग कह लीजिए या पितृ पक्ष से कुछ संपत्ति या पैतृक संपत्ति से संबंधित स्थितियां ऐसे व्यक्तियों को प्राप्त होती हैं। लग्नेश का नौवें घर में जाना कि हाँ व्यक्ति भाग्यशाली है। इस भाग्यशाली शब्द का मतलब यही है कि आप कार्य करने चलो, आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपको फायदा देगा।
बात करूँगा मैं आपकी कुंडली में शनि के बारे में कि योग कारक है शनि, यानी केंद्र त्रिकोण दोनों के फल मित्र की राशि में, लेकिन अष्टम में। आठवें घर में बैठा हुआ शनि भूमि देगा, ज़मीन देगा, ये सब कुछ देगा, क्योंकि ये एर्थ हाउस में है। लेकिन जब अपने बल पर प्रॉपर्टी बनाने की बात आती है तो व्यक्ति से बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कराती है। अपने से संबंधित प्रॉपर्टी के सुख में प्रॉब्लम देती है, कमी देती है, व्यक्ति बड़े मुश्किल से अपने जीवन में प्रॉपर्टी खड़ी कर पाता है। साथ ही साथ संतान से सुख सहयोग दिलाती है, लेकिन शनि जब जब एर्थ हाउस में आता है, उसकी तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर होती है। यानी व्यक्ति को प्रोफेशनली मेहनत कराता है। ऐसे लोगों के लिए रोज की मेहनत होती है कि भैया रोज उठो, कुआँ खोदो, पानी पियो। यानी प्रोफेशनल लाइफ में स्ट्रगल लगातार रहता है ऐसे लोगों के। चलिए, शनि की स्थितियाँ नवांश में ठीक है, लाभ भाव में बैठा हुआ है और यहाँ भी देखें तो ठीक है। यानी ग्रहों की स्ट्रेंथ आपकी वर्ग कुंडलियों में ठीक है। इसका मतलब है शुरुआत टफ है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका परिणाम भी है। अब बात करते हैं दशम भाव में बैठे हुए बहुत सारे ग्रहों की। सबसे पहले नीच का मंगल बैठा दशम भाव में। ये मंगल यहाँ सप्तम भाव से राशि परिवर्तन करके है, यानी बिज़नेस में ही जीवन में फ़ायदा मिलेगा। एक कॉम्बिनेशन तो ये हुआ। नीच का मंगल है, धन भाव और सप्तम भाव का मालिक है। जब धनेश और सप्तमेश नीच का हो जाता है तो व्यक्ति को उस ग्रह की दशा, अंतरदशा में पैसे से संबंधित तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। व्यापार के अंदर पैसा खुलकर ना आना, पैसा फंस जाना, पैसा रुक जाना, इससे संबंधित स्थितियाँ भी होती हैं। साथ ही साथ जिसके साथ व्यापार कर रहे हैं, साझेदारी कर रहे हैं, उसके साथ भी समस्याओं के समाधान, सामना करना पड़ता है। ऐसा आपका मंगल शो करता है, क्योंकि मंगल नीच का प्लेनेट है। मंगल के साथ क्या है? बुध है, यानी स्थितियाँ चलती रहेंगी। सूर्य है, लाभ के योग बनते रहेंगे, लेकिन सूर्य भी आपका केतु के साथ है, और सूर्य जब केतु के साथ हो तो लाभ पे ग्रहण लगाता है। जहाँ एक तरफ़ मंगल, बुध, सूर्य अपने आप में एक अच्छा धनयोग दशम भाव में बना रहे हैं, जो इस बात को तो तय कर देते हैं कि भैया व्यक्ति कैसी भी परिस्थिति में हो, लेकिन व्यक्ति के पास जीवन में धन रहेगा, प्रॉपर्टी रहेगी, मान सम्मान रहेगा। बाकी सब चीज़ें बिज़नेस है, व्यापार है, इनका अप्स एंड डाउन चलता है, लेकिन योग अपनी जगह अलग काम करते हैं। कुंडली के अंदर कोई भी ग्रह कितना ही अच्छा हो, चाहे कितना ही बुरा हो, वह ग्रह अपनी दशा अंतरदशा में ही फल देगा आपको।
ये आप बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई कहे जी आपका शुक्र बहुत बढ़िया है, लेकिन आप कहेंगे जी सब कुछ बढ़िया बता रहे हो लेकिन अच्छा नहीं है, वो कहीं ना कहीं शुक्र की दशा आपको नहीं आई। आपको पिछले लगभग लगभग छः साल से मंगल की महादशा चल रही है। ये मंगल नीच का है, जिसके बारे में मैंने आपको भी बताया था कि भैया धन देने वाला और व्यापार कराने वाला ग्रह जब नीच का हो जाता है तो व्यक्ति को उन सभी कार्य क्षेत्रों में प्रॉब्लम आती है। साथ ही साथ आप नवांश कुंडली में मंगल को देखो, बैठा हुआ है फिर से उन्हीं स्थान का मालिक होकर छठे घर में। छठा घर रोग, ऋण, रिपु, किसी प्रकार का कर्जा, कोई लोन, पैसे का रुक जाना, पैसा फंस जाना, वो सब चीज़ें इन्हीं से आती हैं। और दशमांश में मंगल थर्ड हाउस में है, यानी मेहनत में कोई कमी नहीं। व्यक्ति पूर्ण रूप से मेहनती है, मेहनत के बल पर जीवन में कुछ अपने बल पर करने में सक्षम है और ये मंगल आपको लगातार लड़ने की क्षमताएं देता है जीवन में। अभी आपको अंतर्दशा चल रही है मंगल में चंद्रमा 28 नवंबर 2021 तक। चंद्रमा क्या करेगा? चंद्रमा चंद्रमा सभी जगह मेष राशि में, यहां भी देख लीजिए, यहां भी देख लीजिए, यहां भी देख लीजिए। इसका मतलब है चंद्रमा तो ठीक है, कार्य चलाता रहेगा, लेकिन ये चंद्रमा उत्तेजित कर सकता है, क्योंकि ये एक अग्नि तत्व राशि में केतु के नक्षत्र में बैठा हुआ है, इसलिए ये आपको उत्तेजित कर सकता है, आपको तनाव दे सकता है, आपको एग्रेशन दे सकता है, आपको तेज गति से क्रोध दिला सकता है। तो अपने ऊपर कम से कम नवंबर 21 तक आप संयम रखिएगा। किसी भी प्रकार का कोई भी नया परिवर्तन आपको अपने जीवन में नहीं करना है, चाहे वो व्यवसाय के तौर पे हो या कैसे हो। उसके बाद आएगी भाई साहब आपको राहु की दशा। कौन है राहु? आप राहु को देखिएगा कि राहु आपकी कुंडली के अंदर फोर्थ हाउस में है, शनि की राशि का है, मित्र की राशि का राहु है, प्रॉपर्टी के हाउस में बैठा है, यानी राहु अपनी दशा अंतर्दशा में प्रॉपर्टी दिलाएगा, क्योंकि वो शनि की राशि में और शनि अष्टम में है, तो वो प्रॉपर्टी थोड़ी सी जो है टफ होगी, यानी उसको प्राप्त करने में आपको काफ़ी स्ट्रगल लगेंगे, लेकिन राहु ने प्रॉमिस दिया है तो वो कराएगा। नवांश में भी राहु देखिएगा फोर्थ हाउस में ही है, अच्छा है। और दशमांश में राहु को देखेंगे आप तो ये राहु द्वादश भाव में बैठा है, बुध की राशि में, और बुध यहाँ धन भाव में मंगल की राशि में बैठा है। यानी ऐसा भी संभव है कि राहु जब द्वादश भाव में दशमांश में हो तो व्यक्ति को दूर के लोगों से संपर्क जोड़कर, टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से, इन सबसे जीवन में फायदा मिलता है। यानी राहु की दशा में इन तरीके के कार्य करोगे तो अच्छा रहेगा।
आपके सवाल पे आता हूँ मैं, आपने हेल्थ से रिलेटेड सवाल पूछा है। <clears throat> दशा आ रही आपको राहु की, वर्तमान में मंगल की है। जब चंद्रमा और मंगल दोनों ग्रह ऐसे चलें जो चर राशि में हो, भाई साहब सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं ये आपके माइंड को और माइंड के साथ साथ ब्लड को। यानी बीपी के रोग आपको परेशान कर सकते हैं। अपने बीपी पर कंट्रोल रखिए, अपने एग्रेशन, अपने क्रोध, जल्दबाजी पर, ज़्यादा सोचने पर कंट्रोल रखिए, नहीं तो अचानक से बीपी बढ़ सकता है आपका और उससे आप टेंशन में या किसी परेशानी में फंस सकते हैं। तो हेल्थ वाइज बाकी और कोई बहुत बड़ी समस्या मुझे आपके चार्ट में अभी नहीं दिख रही है। बिजनेस में उतार चढ़ाव रहता है, वो मैंने आपको मंगल की दशा से बताया। मैं और भाई इकट्ठे हैं बिजनेस में, उसको अलग कर दें तो ठीक होगा, उसकी वाइफ की वजह से कलेश रहता है। भाई चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, मंगल और बृहस्पति उसके कारक होते हैं। आपकी पूरी कुंडली में देख के मैं कहीं भी इस चीज़ को लेके प्रॉब्लम में नहीं हूँ कि आपका भाई ठीक नहीं है, उसकी वाइफ की वजह से प्रॉब्लम है, लेकिन आप उसके चक्कर में अपने व्यापार को नाश ना करें। उनकी प्रॉब्लम है, उनको सुलझाने दो, सुलझ जाएगी। लेकिन अगर आपने उनके साथ कुछ अलग करने की कोशिश करी कि मैं अलग हो जाऊं, तो भाई साहब मुझे नहीं लगता कि आपको ये चीज़ें करनी चाहिए। मैं तो आपको कहूँगा उनके साथ ही मिलके काम करो, क्योंकि आपके दशम का मालिक अपने से दशम में बैठा है और मंगल से राशि परिवर्तन है, यानी मंगल छोटे भाई बहन का भी कारक कहलाता है, बृहस्पति बड़े भाई का कारक है, वो भी चंद्रमा को सपोर्ट देता है। तो नहीं करना चाहिए आपको अलग काम। मेरे बच्चों का और हमारा फ्यूचर बताएं। आपका मैं बताऊंगा, उनका तो उनकी कुंडली से ही पता लगेगा। आपकी कुंडली से सिर्फ इतना पता लगता है कि हाँ आपका शनि ठीक है, बृहस्पति ठीक है, आपकी संतान आपके लिए सहयोगी है। बाकी वो क्या करेगी जीवन में वो उसकी कुंडली से पता लगेगा। मेरे बेटे को भी प्रॉब्लम में है, एक पढ़ाई और दूसरे करियर का भी, तो वो तो उनकी कुंडली से ही पता लगेगा सर। अगर बिजनेस कोई चेंज करें तो क्या चेंज करें? छोटे बेटे को साथ में रख के। हाँ, बेटे को आप, संतान को आप अपने साथ में रख सकते हो, संतान आपकी हितैषी रहेगी। और आगे भी राहु आ रहा है। राहु कौन है? शनि की राशि में, शनि पंचमेश है, यानी संतान भाव का मालिक है। कि संतान को साथ में रख के काम करा जाए तो अच्छा है। यानी आप जिस जिसमें काम कर रहे हो वर्तमान में भाई के साथ, आप उसमें बच्चे को इन्वॉल्व कर सकते हो। और भी एक बात मैं आपको बता दूं कि आप अगर राहु की दशा में अपना सेपरेट बिजनेस करना चाहते हो तो भी आपके लिए कोई नुकसान के योग नहीं है। इसको मैं आपकी नुकसान की दशा नहीं कहता। तो डिसीजन आपके पास है। वैसे तो मैं आपको भाई के साथ अलग रहने के लिए कहूँगा ही नहीं, आप उनके साथ काम करते रहो, बच्चे को भी इन्वॉल्व करो। आपको लगता है कि नहीं अब उनके साथ काम नहीं करना है, बच्चे को इन्वॉल्व लेके काम करना है, तो आप बच्चे को इन्वॉल्व लेके अलग से भी काम कर सकते हो।
जिस चीज़ में हाथ डालते हैं वह मिट्टी हो जाती है, जो पैसा ले जाता है वापस नहीं देता। और ये सब नीच के मंगल की वजह से हो रहा है। थोड़े दिन का और प्रॉब्लम है, उसके बाद देखिएगा आपकी स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हो जाएँगी। मेष राशि से तो वैसे भी दशम में शनि है और उसके बाद एकादश के शनि हो जाएँगे, तो आने वाला ग्रह गोचर आपके लिए बेहतर है प्रोफेशनली। मेरी प्रॉपर्टी काफ़ी बर्बाद हुई, वही आपके चतुर्थेश चौथे घर में राहु, नीच मंगल की दृष्टि और शनि। लेकिन यह भी बात अवश्य है, प्रॉपर्टी नष्ट हुई का मतलब यही है कि व्यक्ति ने खुद प्रॉपर्टी अरेंज की है, खुद प्रॉपर्टी कमाई है और आप भविष्य में भी प्रॉपर्टी कमाओगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। क्योंकि आपने पूछा है कि बच्चों के लिए कोई प्रॉपर्टी बना पाऊंगा नहीं। आप, आप, मैं आपको बताता हूं, आपकी चतुर्थांश कुंडली में आप देखिएगा कि जब आपको राहु में शनि आएगा, ये देखिएगा 2027, 28 और 29, ये तीन वर्ष आपके जीवन में बहुत बढ़िया होंगे प्रॉपर्टी के लिए। इस दौरान आप प्रॉपर्टी लेंगे भी और प्रॉपर्टी से आपको फायदा भी होगा। तो वो स्थिति आपकी चल रही है। साथ ही साथ अभी 2022 से अगस्त 24 के बीच भी फोर्थ हाउस का राहु है, तो कुछ ना कुछ छोटी मोटी प्रॉपर्टी, कोई वाहन चेंज होना, कोई रिनोवेशन कराना, ऐसा भी आने वाले समय में दिखता है। लेकिन व्यवसाय के लिए कोई बड़ा परिवर्तन करने की जरूरत नहीं है, थोड़े समय की बात है, आपकी स्थितियां ठीक हो जाएंगी, इसमें कोई संदेह नहीं। आने वाली जो दशाएं हैं वो आपके फेवर में हैं। इन दशाओं को फेवर में कैसे करें? आपके पैसे वापस लौट कर आ जाएं, आपको डिस्प्यूट्स ना हो, आपकी परेशानियां खत्म हो जाएं, उसके लिए कुछ रेगुलर उपाय होने चाहिए। रेगुलर उपाय में जैसा कि आपके यहाँ अवश्य होता भी है, वो होता है सेवा भाव। सेवा भाव का मतलब है शनि देव। तो एक तो उसमें आप लग जाइए, जैसे आप अपनी तरफ से सेवा दे सकते हैं वहां जाकर दीजिए। दूसरा, हनुमान जी से संबंधित पूजा पाठ आप अपने जीवन में बांध लीजिए। मैं आपको कोई बहुत लंबी चौड़ी पूजा नहीं बताऊंगा। पहली पूजा मैं आपको बताऊंगा कि आप रोजाना बजरंग बाण का पाठ करो। हनुमान जी का बजरंग बाण का पाठ आप रोजाना कीजिए। एक बात, जब जब मंगलवार हो और शनिवार हो, मंगलवार और शनिवार शाम के समय या सुबह के समय चमेली के तेल का दीपक जलाइए घर में और बैठिए और सुंदरकांड का पाठ कीजिए। ये पाठ आपको सिर्फ दो दिन करना है, बाकी सभी दिन आपको बजरंग बाण का पाठ करना है। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स, बिजनेस में प्रॉब्लम, ये सब इसी से सॉल्व होती चली जाएंगी, इसमें कोई संदेह नहीं। एक डबल फायर ऑस्ट्रेलियन ओपल रतन आप अवश्य धारण करो। शुक्र ग्रह का रतन आपके लिए जीवन में लग्जरीज, सुख शांति, व्यवसाय में तरक्की सब कुछ लाएगा। आप मुझसे संपर्क कीजिए, 9 से 10 रत्ती का डबल फायर ओपल आपको चांदी में बनवा के आपके एड्रेस तक भेजेंगे।
तरीका बताएँगे किस दिन किस तरीके से आपको वो पहनना है और करना है, और उसके बाद आप अपने जीवन में देखिएगा आपको अवश्य तरक्की होगी। जो उपाय बताए हैं वो ज़्यादा नहीं है, लेकिन उनकी निरंतरता ज़रूरी है, यानी उनको लगातार करना बहुत ज़रूरी है, वो आप अवश्य अपने जीवन में कीजिएगा। तो ये थी आपकी कुंडली का एनालिसिस, आपके सवालों के जवाब। नमस्कार।